हम बात कर रहे हैं यस जेवियन की लास्ट ट्रेडिंग डेक ही बात करें तो इस टॉक में हमको तीन परसेंट के उपर की गिरावट डेखने के लिए मार्केट के गिरावट के साथ जब इस टॉक बांस बैक हो रहा था हमने 160 तक के तारगेट को डिसकस किये थे 160 तक के तारगेट को डिसकस कर चुके थे 156, 160 क्यूंके इससे पहले भी इस टॉक ने इसी लेवल से रिजेक्शन दिखाया था देख लेते हैं एक दफ़ा चार्ट पैटन पर देख सकते हैं चार्ट पैटन पर के इसी के आसपास से इससे पहले हमको रिजेक्शन दिखाया था तो हमने वहां तक के तारगेट को डिसकस किये थे अल्मॉस्ट 158 के लेवल से इस टॉक ने रिजेक्शन लिया है 158 के लेवल से देख सकते हैं इससे पहर तारगेट दिखाया गिरावट आई बांस बैक हुआ इस हाई को ब्रेक आट करना इंपोर्टन था ब्रेक आट नहीं कि आ इस टॉक ने रिजेक्शन के साथ में तो इस टॉक ने जहां इस बार क्लोजिंग दिखाए हमको 140 का लेवल इसका मेजर सपोर्ट है इस से पहले भी इसी सपोर्ट से इस टॉक में हमको लगातार थेजी देखने के लिए मिलीथी देख सकते हैं जम गिरावट और 140 के लेवल से इस टॉक में लगातार देखने के लिए मिली थी तो यह तगड़ा सपोर्ट रहेगा 140 का लेवल ब्रेकड़ॉन कर जाता है तो आखिरी सपोर्ट होई जो लो है 135 का लेवल यह सबसे आखिरी सपोर्ट रहेगा अगर इस लेवल को ब्रेकड़ॉन कर जाता है तो वह इसे कंडिशन में फिर 120 तक का भी फॉल एस जेवेन दिखा सकता है अब हमको थोड़ा सा इसके मुमेंटम पर नजर रखके चलना हैं क्यूंकि इस टॉक लगातार गिरावट में तो ह हो सकता है 135 तक की गिरावट डिकाए 135, 140 इसी के बीच में से हमको कहीं भी सपोर्ट लेकर बांज बैक करता नजर आए इनी दो लेवल के आसपास से हमको बांज बैक करता नजर आ सकता है अगर इस टॉक में रिकोवरी आती है जम पाते है तो इमेडिट टारगेट बनेगा 144 145 का लेवल ब्रेकोट कर गया तो नेक्स तारगेट बनेगा 150 का लेवल और 150 के ब्रेकोट के बाद आगेन हमको 154 से लेके 160 तक का जम दिखा सकता है लेकिन यह जो लेवल है 154 से 160 का जो लेवल है इसके बीच का जो लेवल है और रहेगा इसका तगडा रजिस्टन क्यूंक stock का इंतिजार करेंगे फिर हम 160 के break out का अगर 160 के level को yes given break out कर गया तो फिर बड़ी तेजी दिखा सकता है लेकिन फिलहाल stock गिरावट में इसलिए fresh buying के लिए थोड़ा सा इस पर watch रखके फिर fresh buying अम पनी position बना ही जा सकती है वीडियो education purpose के लिए कोई buy sell या hold के सला नहीं है अगर आप teammate account open करना जाते हो तो description में दी गई लिंक से कर सकते हो